सो नमस्कार दोस्तों, मैं हूं डॉक्टर परमजीत, आप देख रहे हैं Dr.Education. एक बार फिर आप लोगों का स्वागत है और आज हम बात करेंगे सुपर स्प्रेडर्स के बारे में। क्या होते हैं ये सुपर स्प्रेडर्स? ये कॉन्सेप्ट है जिसको जानना आपके लिए ज़रूरी है। आज ही नहीं, आगे भी दुनिया भर में आने वाली बीमारियों के बारे में ये सुपर स्प्रेडर्स की जानकारी आपकी बहुत ज़्यादा मदद करेगी। ना सिर्फ आपके इलाके में, आपके देश में, आपके स्टेट में, बल्कि पूरी दुनिया में सुपर स्प्रेडर्स एक इम्पॉर्टेंट खतरा है ना। ये कोई सुपर स्लीपर सेल्स नहीं है कि अक्षय कुमार की मूवी में स्लीपर सेल्स हैं, उनको ढूंढ ढूंढ के हमें मारना है और उनको बाहर निकालना है, ऐसा नहीं है। ये अंदर अलग कॉन्सेप्ट है। आज जानेंगे हम कि सुपर स्प्रेडर्स क्या होते हैं। अभी एक होता है स्प्रेडर, एक होता है सुपर स्प्रेडर। आइए बात करते हैं।
The internet is full of bro science, fake knowledge, half information, or propaganda. Your quest of reliable, authentic health information ends here. So subscribe this channel and hit the bell icon, and you never have to go anywhere else ever again.
पहली बात, हर इंसान, हर पर्सन एक जैसा नहीं होता। जब बात आती है कि एक ट्रांसमिशन को, एक बीमारी को एक से दूसरे में फैलाने वाली बात है, तो इनफैक्ट ये बताया गया है कि एटलीस्ट दो डेकेड्स तक ऐसा समथिंग कॉल्ड एज 20-80 रूल करके बोला जाता था। 20-80 रूल का मतलब है कि कोई एक <clears throat> छोटा ग्रुप है, एक बहुत सारे लोग हैं, अगर जहां एक बीमारी, एक कम्युनिकेबल डिजीज फैली है, तो उसमें एक छोटा ग्रुप है जो कि बहुत ज़्यादा ट्रांसमिट कर रहा है, जिनके वजह से बीमारी ज़्यादा फैल रही है 20% लोगों का, बाकी सारे 80% की जगह। सो ये 20% लोगों को सुपर स्प्रेडर बोलते हैं। अब सवाल आता है कि कौन सुपर स्प्रेडर, कौन नहीं सुपर स्प्रेडर। ठीक है, इस पे बहुत सारी थ्योरीज हैं, कोई स्पेसिफिक 100% श्योर शॉट आंसर नहीं है, मगर ये सच है। इसमें क्या सच्चाई है? <clears throat> कई लोग ये बोलते हैं कि आपका जो इम्यून सिस्टम है, राइट, वो उसमें उसका हाथ है सुपर स्प्रेडर में। मतलब क्या है, मैं समझाऊंगा आपको। मतलब आपका इम्यून सिस्टम virus को सप्रेस नहीं कर पा रहा है, बल्कि virus इतना, आपका इम्यून सिस्टम इतना अच्छा है कि आपको दिक्कत ही नहीं हो रही, कोई भी सिम्टम ही नहीं हो रहा, कि you don't feel any symptom. So आप virus के साथ घूम रहे हो, asymptomatic पर्सन जिसको कोई सिम्टम नहीं, कोई पता नहीं, कोई कुछ नहीं, ठिकाना नहीं, वो सुपर स्प्रेडर है। उनके केस में क्या हो रहा है, ना तो virus उनकी इम्यूनिटी virus को मार रही है पूरी तरह से, ना ही उनकी इम्यूनिटी उनको बीमार होने दे रही है।
ये दोनों ही नहीं हो रहे। तो इसी वजह से virus अंदर पनप भी रहा है, पल रहा है, और जितने दिन 2 हफ्ते 4 हफ्ते वो उसको फैलाते जा रहे हैं, वो उसको फैलाते जा रहे हैं super spreader बन के, ठीक है। बट इसका सिर्फ ये दो फैक्टर नहीं, और भी फैक्टर्स हैं। asymptomatic transmission जिसको हम कहते हैं। <clears throat> अब ये भी हो सकता है कि एक इंसान में पहले ही बहुत हैवी डोज आ गया हो virus का, पहले ही इन्फेक्ट होने के, जब वो इन्फेक्ट हुआ। ये भी हो सकता है कि वो एक की जगह एक से जगह दो ए वायरसेस, अलग अलग virus या एक virus एक बैक्टीरिया, दोनों से एक साथ इन्फेक्ट हुआ और इम्यून सिस्टम लगा है दूसरे को मारने, और मीनवाइल इम्यून सिस्टम एक्टिव है, इसलिए इसको रुक रुक तेरे को मैं देखूंगा, तेरे को मैं देखूंगा, और मीनवाइल जो है आप फैलाते जा रहे हो। सो ये 2-3 थ्योरीज है उसके पीछे कि जो अप्लाई करती है, राइट। ये बात पूरी पक्की है कि it is impossible to know कौन super spreader बन जाएगा कौन नहीं बनेगा, राइट। और ये कोई नया कॉन्सेप्ट नहीं है कोरोना virus के चलते, ये बिल्कुल भी ऐसा कुछ नहीं है कि super spreader कोई नया चीज है। पहले भी सुपर स्प्रेडर्स होते थे और पहले की बीमारी में भी सुपर स्प्रेडर्स होते हैं जो asymptomatic transmissions होते थे, और ऐसा नहीं हर बीमारी में होते, मगर पहले भी होते रहे हैं सुपर स्प्रेडर्स। क्या कौन कौन सी बीमारियों में और होते हैं? पहली बात, अगर हम पुरानी बीमारियां को टटोलेंगे तो एक बीमारी है बहुत कॉमन जिसको कहते हैं टाइफॉइड। टाइफॉइड ऐसी बीमारी है, मीजल्स एक ऐसी बीमारी है जिनमें super spreader देखे गए हैं, मतलब आपके अंदर बैक्टीरिया है टाइफाइड का और मीजल्स का virus है, लेकिन आपको कोई सिम्टम नहीं, आपको कुछ पता नहीं है ना, तो वो बैक्टीरिया वो virus पूरी तरह मर रहा है। टाइफाइड के केस में वो आपके मोशन में, आपके मल मूत्र में निकलते जा रहा है, तो जहां जहां पे आप अगर मान लीजिए कंटामिनेट हो रहा है तो कंटामिनेट हो रहा है, और अगर आप गांव में रहते हैं और वो खेतों में चला गया तो सब जगह चला गया, समथिंग लाइक that. इसलिए वो रूरल एरियाज, अर्बन एरियाज, मतलब जो गांव खेड़े हैं वहां पे ज़्यादा पाया जाता है टाइफाइड। और मीजल्स और इसमें फ़र्क क्या है? मीजल्स ऐसी बीमारी है जिसका virus जो है बहुत लंबे तक जाता है। यहाँ पर कोरोना virus को बोलते हैं 1 मीटर बहुत हो गया तो 1.5-2 मीटर, मीजल्स 6-6 मीटर तक जाता है। एक बार खांस दिया तो जो लंबा लंबा जाता है, दूर दूर तक जाता है। सो मीजल्स में यह है कि उसकी डिस्टेंस ऑफ ट्रांसमिशन बहुत ज़्यादा है, इसलिए वो बहुत ज़्यादा फैलता था। सो ये देखा जा रहा है, ये दोनों चीज़ों में super spreader देखे गए हैं। <clears throat> तो ये बहुत डिफरेंट कॉन्सेप्ट नहीं है, ये एक नया कॉन्सेप्ट नहीं है, पुराना कॉन्सेप्ट है, लेकिन asymptomatic transmission जिसको हम कहेंगे ये बहुत इंपॉर्टेंट है, जो आपको पता होना चाहिए कि asymptomatic transmission क्या होता है। हो सकता है आप भी इसमें से एक हो जो asymptomatic transmission कर रहे हो, कि भाई आपको पता ही नहीं कि आपके अंदर virus है या नहीं, आप एसिम्टोमेटिक, आपको कोई सिम्टम नहीं, आज भी नहीं आया, कल भी नहीं आएगा, लेकिन आप फैलाते जा रहे हो और इसके वजह से आपके शरीर में कोई नुकसान नहीं है, लेकिन आप दूसरों को नुकसान पहुंचा रहे हो, ठीक है। Super spreader ये इस बैक्टीरिया से भी हो सकता है, virus से भी हो सकता है, याद रखिएगा। और ये दूसरों को इन्फेक्ट कर सकता है और टिपिकली ये इन्फेक्टेड पर्सन है जिसको कोई भी सिम्टम नहीं है। ये बेसिक हुआ इस चीज का, super spreader का। अब अगर बात <clears throat> करें हम कि कोरोना virus के केस में बहुत सारी जगहों पे साउथ कोरिया में कंफर्म केसेस पाए गए हैं super spreader के, मतलब ऐसे पेशेंट्स पाए जो एसिम्टोमेटिक है, घूम रहे हैं फिर रहे हैं और उनमें पेशेंट पाए गए। Because जहां पे हम टेस्टिंग ज़्यादा करेंगे वहीं हमें पता चलेगा। इंडिया में ऐसी जगहों पे जहां प्रॉपर टेस्टिंग ही नहीं हो रही है, अगर हर पेशेंट की टेस्टिंग ही नहीं होगी तो हम कैसे पता करेंगे कि हाँ इसमें से कौन super spreader है कौन नहीं है, या कौन सा पेशेंट है कौन सा पर्सन है जो बिल्कुल नॉर्मल दिख रहा है उसको इन्फेक्शन हो सकता है। आपका डॉक्टर हो वो super spreader हो, हो सकता है आपके घर में जो मेड आती हो वो super spreader हो, हो सकता है आपका जो आप दूध लेने जाते हैं वो super spreader हो, you never know. इसीलिए हर एक इंसान को हर एक जगह पे प्रिकॉशंस लेने ज़रूरी है। इसीलिए लॉकडाउन का सख्त होना ज़रूरी है, क्योंकि कुछ नहीं पता ये कहां से कहां। और इसी को asymptomatic transmission को ही stage 3 बोलते हैं, community spread बोलते हैं। जब ये नहीं पता कि एक जगह बीमारी पहुंची कैसे, उसको ट्रेस करना इंपॉसिबल हो जाए, उसी को stage 3 कहते हैं, उसी को कम्युनिटी ट्रांसमिशन कहते हैं, asymptomatic transmission कह लीजिए, या आप इसे कह लीजिए कि पता नहीं चल रहा है इसका सोर्स कहां से आया। यही चीज सार्स आउटब्रेक में हुई थी 2003 में, टाइफॉइड मीजल्स आउटब्रेक में हुई थी 1989 में, टाइफॉइड के आउटब्रेक में हुई थी, जो हमने आपको ऑलरेडी बताया। सो ये सारी चीजें मायने रख के आपको ये ध्यान में रखना है कि हो सकता है आपको भी कोई खतरा ना हो, आप उस super spreader में हो, एसिम्टोमेटिक केस में हो, आपको कोई सिम्टम ना हो, आज ना कल ना कभी ना, मगर अगर आप खुला घूम रहे हैं, बाहर घूम रहे हैं, लोगों से मिल रहे हैं, तो आपको अपने तरफ से ये सावधानी रखनी है कि आप ये बीमारी ना फैलाएं। मुंह, हाथ, कान, नाक को हाथ ना लगाएं, मुंह, नाक, आंखों को हाथ ना लगाएं। पहले खांसी आ रही है, अव्वल तो बाहर जाते मास्क पहनना है, अब रूल आ गया है सभी को, तो काम पे हो, बाहर हो, सब्जी ले रहे हो, भाजी ले रहे हो, whatever you are doing, mask पहनना है। गाड़ी के अंदर उतना ज़रूरी नहीं है, लेकिन पुलिस वाले फिर भी पकड़ लेंगे, ये हिसाब है तो है, क्योंकि गाड़ी के अंदर तो आप अकेले हो सकते हो, कार के अंदर I mean, शीशे बंद है तो बाकी, लेकिन it should be there. Then <clears throat> हाथ साबुन पानी से ज़्यादा धोना है और अपना सैनिटाइज़र 60-70% अल्कोहल के परसेंटेज के ऊपर वाला यूज़ किया जा सकता है। और बहुत ज़रूरी है 1 से 1.5 मीटर डिस्टेंस रखना। जब भी अगर आप बाहर जाते हो लोगों में, 1 मीटर 1.5 मीटर डिस्टेंस रखिए। जो भी इंसान खांस रहा है घर से कतई बाहर ना निकले। जो इंसान को बुखार है, सूखी खांसी है, सांस फूल रहा है, वो 1075 पे कॉल करके अपने सिम्टम्स बताएं, रजिस्टर कराएं। अगर आपकी कॉन्टैक्ट हिस्ट्री है तो सच सच बताएं, छुपाएं ना, और कोविड-19 का टेस्ट कराएं। कोरोना virus कोविड-19 का टेस्ट करा के अगर आप पॉजिटिव आते हैं तो बहुत अच्छे चांस हैं कि आप ठीक हो जाओ। बहुत अच्छे मतलब 97-98% चांस है आप ठीक हो जाओगे, अनलेस एंड अनटिल आप उसे छुपाते हो। तो छुपाइएगा मत, आप ठीक हो जाएंगे। हमारा साथ दीजिए, गवर्नमेंट का साथ दीजिए। ये बीमारी है, इसको, ये नई बीमारी है, ये पुरानी कोरोना virus का नया वर्जन है जिसके नए फीचर्स समझने की हम भी कोशिश कर रहे हैं, आप भी कोशिश कर रहे हैं। हम आपके साथ हैं, आप हमारा साथ दीजिए। मैं हूं Dr.Paramjeet, ये है Dr Education. Stay connected, stay healthy.